देखो बंटी, ये वही चुडैल की गुफा है, चलो अंदर चलते हैं। लेकिन भाई शंटी, कहीं उस चुडैल ने हमें देख लिया, तो हमारी तो खैर नहीं। मुझे बहुत डर लग रहा है, एक काम करते हैं, मैं यहीं तुम्हारा इंटरदार करता हूं। तुम अकेले जाकर उस तोते को वहां से ले आओ। पर उन्हीं वह चुडैल आराम करती ही दिखाई देती है। उसके पास में ही उसके तोते का पिंजरा पड़ा हुआ होता है। देखो बंटी, वो रही चुडैल, और वो रहा उसका तोता। हमें बस उस तोते को वहां से उठाना है। और चुपके से निकल जाना है। तुम चुपके से जाओ, और उसका तोता उठा लो। ए भगवान मेरे रक्षा करना। आल तु जलाल तू आई बला को टाल तू। फिर वह धीरे धीरे जाता है और चुपके से उसके तोते का पिंच्रा उठाता है और वहां से भागने लगता है। कहीं छोड़ेगा तभी बंटी के चिलाने की वज़ह से चुडैल की नींद कहुल जाती है अपने तोते को वहाँ का कर वा परिशान हो जाती है अरे मेरी तोते को कौन ले गया अब क्या करूं अब तो इस चुडैल की मीन भी खुल गई अब यहां से कैसे निकले हूँ तभी उस चुडैल की नजर शंटी पर पड़ती है ए कौन है तू मेरा तोता कहा है ए भगवाद अब मैं क्या करूँ अरे भागो रे फिर वह भागने लगता है अरे भागता कहा है डरपुक रुख जा तुझे मैं इस जंगल से निकल कर नहीं जाने दूँगी अरे भागो रे अपनी जान बचा के भागो चुरैल भी उसका पीछा करती है फिर वह भागते भागते गाओं पहुच जाता है वहाँ बंटी पहले से किसी के घर में छुपा हुआ होता है अरे शंटी भाई इधर देखो मैं इधर हूँ जल्दी से भाग कर यहां आ जाओ फिर शंटी भी उस घर के अंदर खुश जाता है अरे मर गए रहे हाए हाए आज तो बहुत बुरा फसे अरे मुर्ख बंटी तुझे तोता उठा कर वहाँ से भागने को कहा था भागते भागते चिलाने के क्या सरूरत थी अब लेले मजे उस चुडैल ने हमें वहाँ से भागते वे देख लिया है और वो हमारा पीछा कर रही है अब क्या करें शंटी भाई ये तोता तुम लेलो और मुझे अपने घर जाने दो मेरी बीवी ने तो मुझे पहले ही कहा था कि ये शंटी तुम्हें एक ना एक दिन मरवा के ही छोड़ेगा काश मैंने अपनी बीवी की बात सुन ली होती हाई हाई अब मैं क्या करूँ अरे डर पोक रोना बंद कर बात बात पर रोना शुरू कर देता है ऐसा कुछ नहीं होगा तू डर मत तभी चुड़ेल उनका पिछा करते करते वहाँ पहुंच जाती है गाउवालो तुमारी इतनी हिम्मत मुझे धोखा दे कर वहाँ से भाग आए ऐ चोरो कहा छुप कर बैठे हो मैं तुम्हें नहीं चोड़ूँगी मुझे मेरा तोता वापस कर दो नहीं तो अपनी जान से हाथ धो बैठो के वे दोनों उस चुड़ैल को छुप छुप कर देखने लगते हैं वे बहुत डर जाते हैं शंटी भाई मुझे लगता है हमें इसे इसका तोता वापस कर देना चाहिए नहीं तो ये हमें जिन्दा नहीं चोड़ेगी अरे तुम पागल हो गयो क्या सब करे कराई पर पानी पहरना चाहते हो क्या इस चुड़ैल के जान इस तोते में है जब तक ये तोता हमारे पास है ये चुड़ैल हमारा कुछ नहीं पिगाड सकती तब ही वह तोता जोर जोर से आवाज करने लगता है अरे ये तो मेरे तोते की आवाज है लगता है वह यहीं आसपास ही है फिर उसकी नजर उस घर पर पड़ती है जहां बंटी और शंटी छुपे हुए होते हैं फिर वह चुडैल भी उस घर में खुज जाती है ए तुमारी इतनी हिम्मत अभी के अभी मेरे तोते को मेरे हवाले कर दो, नहीं तो तुम्हें कच्छा ही खाजाओंगी चुडएल जी हमें माफ कर दो अल्लो अपना तोता वापस ले लो बस हमें जाने दो नहीं नहीं, अरे बेवकोफ तुझे क्या लगता है, अगर हम इसको इसका तोता वापस भी कर देंगे, तो क्या ये कि हमें यहां से जिन्दा जाने देगी, अब हम किसी भी हाल में इसे इसका तोता वापस नहीं कर सकते, देखो चुडेल, मुझे पता है, तुम्हारे जान इस तोते में कैद है, अगर तुमने हमें नुकसान पहुचाने की कोशिश की, तो मैं इस तोते की गर्दन मरोड नहीं नहीं ऐसा मत करना, मेरे तोते को कोई नुकसान मत पहुचाना, तुम जैसा कहोगे मैं वैसा ही करूँगी, अब आया ना उट पहाड के नीचे, चल ठीक है, अब मैं जो कहूँगा तुझे वही करना होगा, शंटी भाई मुझे लगता है, हमें ऐसा नहीं करना चाहि अगर इसे इसका तोता वापस मिल गया, तो फिर ये हमें जिन्दा नहीं चोड़ेगी, बंटी कुछ नहीं होगा, ए चुडेल, मैं चाहता हूँ कि तुम अभी के अभी हमें 500 सोने की मुद्राएं दो, ठीक है, जैसा तुम चाहोगे वैसा ही होगा, फिर चुडेल अपने जादू से 500 सोने की मुद्राएं दे देती है, अरे देखो बंटी, हम तो अमीर बन गाए, अरे वावा, आज तो मजाई आ गया, बंटी और बताओ, तुमें और क्या चाहिए, इसे बोलकर अपने लिए एक गाड़ी भी मंगवा ले, नहीं भाई बंटी, मुझे तो ये सब जाद की है, फिर वा खिड़की से जाद कर देखती है, तो हैरान रह जाती है, अरे इतना सारा सोना, फिर उसकी नजर उस चुडैल पर पड़ती है, ए भगवान ये चुडैल यहां क्या कर रही है, ए भगवान मेरे पती की रक्षा करना, फिर वा अपने पती की जान बचान के लिए धर के अंदर खुच जाती है अरे मीना तुम यहां क्या कर रही हो तुम्हें यहां नहीं आना चाहिए था तुम सही कहती थी अपने लालच की वजह से मैं एक ना एक दिन जरूर मुसीबत में फस जाओंगा कोई बात नहीं अभी भी कुछ नहीं बिगड़ा हम इस च अलत को ठुकरा रहे हो मैं ऐसा कुछ नहीं करने वाला अगर तुम्हें यहां से जाना है तो जाओ मुझे तो अभी खूप सारा सोना बनाना है ठीक है हमें इस सोने की कोई जरूरत नहीं चलो हम यहां से चलते हैं हे चुडैल जी हमें आप से कुछ भी नहीं चाहिए तेरी जान बख्ष तूंगी अरे तू क्या मेरी जान बख्षेगी तेरी जान तुम मेरे हाथ में है तभी अच्छानक से तोता अपने पर फर फड़ाता है और शंटी के हाथ से निकल कर उड़ जाता है अरे मर गय तोता भाई वापस आ जाओ ना अब तेरा क्या होगा कालिया ये छुड़ेली अपना सारा सोना वापस ले लो और कृपा करके मुझे यहां से जाने दो नहीं तुझे तेरे लालच की सजा जरूर मिलेगी आप मर गया रहे इस तरह सही समय पर संभालने की वज़े से बंटी की जान तो बच जाती है और अधिक लालच की वज़े से शंटी को अपनी जान जाती है